हाय दोस्त, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि अच्छा होंगे। देखिए, ये वीडियो केवल Rrb Ntpc वालों के लिए है। जी हाँ दोस्तों, तो देखिए इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अगर आपके आधार कार्ड में आपका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, माता का तो नाम होता नहीं है, पिता का नाम, date of birth, address, date of birth, जी हाँ दोस्तों, यानी कि जन्मतिथि अगर गलत है तो आप Rrb ntpc के एग्ज़ाम नहीं दे सकते। जी हाँ दोस्तों, ये ऑफिशियल अपडेट है और इसमें बताएंगे कि क्या करेंगे तो आप दे सकते हैं और नहीं तो आप एग्ज़ाम से बाहर हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो में बने रहें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों देखिए, अगर आपके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ गलत है, जी हाँ दोस्तों, तो आप कहेंगे कि डेट ऑफ बर्थ कैसे गलत, तो आपके जो मैट्रिकुलेशन के जो सर्टिफिकेट यानी कि जो दसवीं क्लास या हाई स्कूल जो कहते हैं उसका सर्टिफिकेट में जो डेट ऑफ बर्थ है वो सेम डेट ऑफ बर्थ आपके आधार कार्ड में नहीं है। तो यानी कि आपका आधार कार्ड का जो डेट ऑफ बर्थ है वो गलत है। ठीक है, फॉर्म अप्लाई करते समय डेट ऑफ बर्थ दूसरा दिया है और इसमें दूसरा डेट ऑफ बर्थ है, तो आपका क्या होगा कि वो मिसमैच डेट ऑफ बर्थ हो जाएगा, इससे वो रिजेक्ट कर देंगे। उसके बाद से देखिए, जी हाँ, जो दसवीं क्लास के सर्टिफिकेट होता है ना, उसी से पूरा फार्म भरा जाता है। जो फार्म अप्लाई किए होंगे दसवीं क्लास के सर्टिफिकेट से है, वही नेम, वही इसका फादर नेम और डेट ऑफ बर्थ दिए होंगे, तो वो मिसमैच हो जाएगा डेट ऑफ बर्थ। तो आप ले जाएंगे आधार कार्ड प्रूफ, तो वहाँ परीक्षा नहीं देने देंगे, कहेंगे कि ये फर्जी है। उसके बाद से अगर नाम का ले लें तो हम बताएंगे कि क्या करना पड़ेगा उसके लिए, और आधार कार्ड तो ले जाना भाई ज़रूरी है। तो देखिए, उसके बाद से नाम को ले लें, तो अगर नाम आपका मिसमैच होगा आधार कार्ड में तो भी आपके साथ में दिक्कत होगा, अगर आपके एड्रेस होगा मिसमैच तो भी दिक्कत होगा। ठीक है, तो इन तीनों चारों बातों को ध्यान में रखिए कि कोई भी मिसमैच ना हो, सेम हो आपका। ठीक है, हो जाता है आधार उधार में गलती हो जाता है। और फिर हम आपको बता दें कि सुधरवा कर जाएंगे तब तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं सुधराएंगे तो दिक्कत हो जाएगा। तो देखिए, अगर जिसका नहीं सुधरने वाला है वो क्या करे, तो देखिए अपने साथ में जब उस पर डेट ऑफ बर्थ गलत है तो अपने साथ में पैन कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या वोटर आईडी कार्ड ले लीजिए जिसमें कि सही है, और साथ में आधार कार्ड भी लेके जाएं। ठीक है, तो उससे दोनों से मिलान किया जाएगा कि आपका ही आधार कार्ड है, नेम मिलाया जाएगा। अगर डेट ऑफ बर्थ गलत है तो नेम तो सही होगा ना, तो नेम दोनों से मिलाया जाएगा तो डेट ऑफ बर्थ वो मान्य होगा। आप बता देंगे कि आधार कार्ड पे गलत है तो ठीक है। तो दो प्रूफ ले जाना है, आधार कार्ड भी साथ में ले जाइएगा, ठीक है, और भी दूसरा प्रूफ ले जाइएगा जो कि सही है। ठीक है, तो दो प्रूफ आपको लेकर जाना ज़रूरी है।
और ये बात ध्यान में रख रख लीजिएगा कि आधार कार्ड जो है कंपलसरी है। अगर आधार कार्ड नहीं ले जाएंगे तो वो लोग परीक्षा तो देने देंगे, लेकिन एक फार्म वार्म सब भरवाएंगे, जो कि पिछले बार ऐसे ही हुआ था, ठीक है। पिछले बार ऐसे ही हुआ था, या पिछले जो रेलवे का कोई भी परीक्षा हुआ, ग्रुप डी का, R P F, R P F S I कोई भी हो, तो उसमें ऐसे हुआ। तो एक फार्म भरवाया गया, मतलब सस्पेक्टेड के थ्रू, संदेहात्मक के थ्रू, ठीक है। तो आप आधार कार्ड ज़रूर ले जाइएगा, अगर गलत हो या सही हो, ठीक। और साथ में एक और प्रूफ ले लीजिएगा अपने मतलब अच्छाई के लिए, कि ताकि कोई दिक्कत ना हो। नहीं तो अगर मान लेते हैं कि वहाँ पे जाने के बाद कोई दिक्कत हो जाएगा तो क्या करेंगे। और साथ में एक फ़ोटो ज़रूर ले लीजिएगा और दोनों का एक फ़ोटो कापी ले लीजिएगा, दोनों प्रूफ का, ठीक है। तो उम्मीद है कि मेरे इस वीडियो का मकसद समझ गए होंगे। तो फिर मिलेंगे आगे के वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।